भारतीय सेनाओं में बम्पर भर्ती, छः लाख नब्बे हजार तक हो सकती है सैलरी। आइए जानते हैं और भी चीज़ अग्निवीर के बारे में और देखते हैं क्या। नमस्कार युवा साथियों, SAFAR SACH में आपका स्वागत है। भारत सेनाओं में बम्पर भर्ती। भारत सरकार ने नौसेना, सेना, वायुसेना में सैनिक की भर्ती के लिए एक नई योजना का ऐलान किया है। उस योजना का नाम है अग्निपथ योजना। इसके तहत चार साल के लिए सैनिक की भर्ती होगी। इस सैनिक का नाम रहेगा अग्निवीर। सबसे पहले जानते हैं कौन बन सकेंगे अग्निवीर, इसकी न्यूनतम योग्यता क्या हो सकती है। मैं बता दूं, अग्निवीर स्कीम की भर्ती के लिए युवाओं का न्यूनतम आयु सत्रह वर्ष छः माह होना जरूरी है, जबकि अधिकतम आयु इक्कीस वर्ष होना जरूरी है। और अग्निपथ की स्कीम की भर्ती के लिए न्यूनतम दसवीं कक्षा पास होना अनिवार्य है। योजना के तहत इस वर्ष छियालीस हजार अग्निवीरों की भर्ती की जाएगी। चार साल की नौकरी छोड़ने के बाद युवाओं के सेवानिधि पैकेज दिए जाएंगे, जो कि कुल ग्यारह लाख इकहत्तर हजार रुपये होंगे। मैं आपको बतला दूं, इस, इस स्कीम के तहत तीस हजार की सैलरी, चौवालीस लाख तक की बीमा, चार साल के नौकरी के बाद गृह मंत्रालय द्वारा कहा गया है कि जितने भी अग्निवीर के लोग होंगे उसे चार साल के बाद सी ए पी एफ और असम राइफल्स में मिलेगी छूट। मैं आपको बतला देना चाहता हूं, वैसे अभ्यर्थी चाहे वो जनरल हो, ई डब्ल्यू एस हो, एस सी हो, एस टी हो, चाहे वो किसी भी कैटेगरी में हो, किसी भी प्रकार का एप्लीकेशन फ़ी नहीं लग रहा है। या ये जानते हैं उन युवाओं के बारे में जिन्होंने आर्मी की भर्ती में मेडिकल और फिजिकल क्लियर कर लिया था। एयरफोर्स चीफ ने कहा है कि सारी भर्ती अग्निपथ के तहत होगी, यानी जिन युवाओं ने एयरफोर्स का एग्जाम दिया था अब उनका रिजल्ट नहीं आएगा, उन्होंने अग्निपथ स्कीम के तहत फिर से अप्लाई करना होगा। सबसे बड़ा झटका उन युवाओं के लिए है जो दो साल की भर्ती का इंतजार कर रहे थे। उन युवाओं को निराशा हाथ लगी है जिन्होंने आर्मी भर्ती में फिजिकल तथा मेडिकल क्लियर कर लिया था। सभी युवा साथियों से आग्रह है कि इस वीडियो को अपने सभी साथियों तथा ग्रुपों में शेयर करें ताकि इस वैकेंसी के बारे में अधिक से अधिक लोगों को जानकारी मिल पाए। दोस्तों, वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना और शेयर करना। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।